साल 2013 का IPL Fixing कांड। इस कांड के आरोप में बीसीसीआई ने एस श्रीसंत, अजीत चंदीला और अंकित चवन पर लाइफ बैन लगाया था। अमित सिंह के ऊपर पांच साल का बैन लगाया था और सिद्धार्थ त्रिवेदी को एक साल का सस्पेंशन दिया था। इन सब में एक खिलाड़ी और फंसा था जिसके ऊपर कोई कठोर कार्रवाई तो नहीं हुई थी, लेकिन बुकी से मिलने का ठप्पा जरूर लग गया था। अब वही प्लेयर unmuktchand के बाद BBL में खेलने वाला दूसरा इंडियन प्लेयर बन सकता है। उन्मुक्त के साथ इस प्लेयर के दो कनेक्शन हैं। पहला ये 2012 के अंडर 19 वर्ल्ड कप में उन्मुक्त का साथी था और दूसरा ये भी यूएसए में क्रिकेट खेलता है और इस खिलाड़ी का नाम है Harmeet Singh. साल 2013 की कंट्रोवर्सी के दौरान ये भी एक बुकी से मिले थे, लेकिन फिक्सिंग में इनके खिलाफ कोई सबूत नहीं मिले थे, जिसकी वजह से बीसीसीआई ने इनके खिलाफ कोई सख्त एक्शन नहीं लिया था। हालांकि इस ठप्पे के बाद से ही हरमीत का करियर ग्राफ गिरता चला गया। आईपीएल के पहले हरमीत unmuktchand के साथ साल 2012 में अंडर 19 वर्ल्ड कप जीतने वाली टीम का अहम हिस्सा थे। उस टूर्नामेंट में उन्होंने शानदार परफॉर्म भी किया था और चार मैच।